थर्ड क्वेश्चन है, फाइव सेंटीमीटर को मीटर व किलोमीटर में व्यक्त कीजिए। और सेकंड है, पैंतीस मिलीमीटर को सेंटीमीटर, मीटर और किलोमीटर में व्यक्त कीजिए। तो ये बहुत ही इजी है। कब? यदि आपको किलोमीटर, मीटर, सेंटीमीटर का सारा प्रोसेस पता है। इसमें आपको ये ध्यान में रखना है, एक किलोमीटर बराबर होता है एक हज़ार मीटर, एक मीटर में होते हैं सौ सेंटीमीटर और एक सेंटीमीटर में होते हैं दस मिलीमीटर। यदि ये आप जानते हैं तो ये इजी हो जाएगा। फर्स्ट पार्ट देखिए, फाइव सेंटीमीटर को चेंज करना है मीटर और किलोमीटर में। तो मीटर और किलोमीटर का देखिए आप, पहले सेंटीमीटर को किस में चेंज करना है? मीटर में। तो ये मीटर है, ये सेंटीमीटर है। यदि मीटर को सेंटीमीटर में चेंज करना होता तो हंड्रेड से यानी सौ से गुणा करते। और अब इसमें क्या करना है, सेंटीमीटर को मीटर में बदलना है। सेंटीमीटर छोटी इकाई है, मीटर बड़ी इकाई है। छोटी इकाई को बड़ी इकाई में बदलते हैं तो भाग देना पड़ेगा किसका? जैसे आपको कहते हैं कि दो सौ सेंटीमीटर तो कितने मीटर हुआ? दो मीटर होगा, क्योंकि एक सौ सेंटीमीटर का मतलब एक मीटर, तो दो सौ सेंटीमीटर का मतलब दो मीटर, यानी सौ से भाग दे दिया, सौ दूनी दो सौ। तो सेंटीमीटर को मीटर में बदलने के लिए सौ से भाग देना पड़ेगा। क्यों? यदि यहाँ ले आप लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं सौ सेंटीमीटर बराबर एक मीटर, तो एक सेंटीमीटर बराबर क्या आ जाएगा? एक बटे सौ मीटर। तो यदि आपको अब किसी भी सेंटीमीटर को मीटर में बदलना है तो उसके नीचे आपको क्या लगाना पड़ेगा? सौ लगाना पड़ेगा। तो आपके पास है पाँच सेंटीमीटर, इसको बदला आपने मीटर में, तो किससे डिवाइड करेंगे? भाग देंगे सौ से, मीटर में बदल गया। सौ से भाग देने का मतलब है दाईं तरफ से दो अंक छोड़कर दशमलव आ जाएगा। दस हो नीचे तो एक अंक छोड़कर दशमलव आ जाता है, हजार हो तो तीन अंक छोड़ के दशमलव आ जाता है। जितने जीरो है नीचे एक के आगे उतने ही दशमलव बाईं तरफ खिसक के दशमलव आता है। यदि पहले से दशमलव हो तो दशमलव उतने स्थान बाईं तरफ खिसक जाता है। तो यहाँ से दो अंक करेंगे तो एक अंक तो पाँच है, दूसरा अंक क्या लिख दिया? जीरो, यहाँ आ जाएगा पॉइंट जीरो पॉइंट जीरो पाँच मीटर। आप ये इसको देख सकते हैं, या भाग देंगे तो भी ऐसे आएगा। पाँच में आप सौ का भाग दे के चेक करेंगे तो भी क्या आएगा? जीरो पॉइंट जीरो पाँच ही आएगा। ये भाग की शॉर्ट प्रोसेस है कि आपको भाग देना नहीं पड़े। अब देखिए सेकंड क्या है इसमें, सेंटीमीटर को किसमें बदलना है? किलोमीटर में। सेंटीमीटर को डायरेक्ट किलोमीटर में बदलेंगे तो थोड़ा सा प्रोसेस लंबा हो जाएगा। इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग बात करें तो सेंटीमीटर को मीटर में तो बदल दिया, अब किसमें बदलना है? किलोमीटर में। ये देखिए सेंटीमीटर को मीटर में तो बदल चुके हैं हम, क्या आ गया यहाँ पर? जीरो पॉइंट जीरो पाँच मीटर आ गया। किसका बन गया ये? पाँच सेंटीमीटर का। पाँच सेंटीमीटर बराबर जीरो पॉइंट जीरो पाँच मीटर बन गया।
अब इसको किसमें बदलना है, किलोमीटर में। मीटर और किलोमीटर का प्रोसेस देखिए, ये किलोमीटर और ये मीटर। एक किलोमीटर बराबर हज़ार मीटर होते हैं। तो यदि किलोमीटर को मीटर में चेंज करें तो हज़ार से मल्टीप्लाई करना पड़ता है, और मीटर को किलोमीटर में चेंज करना पड़े तो हज़ार से डिवाइड करना पड़ेगा। तो यहाँ हम क्या करेंगे, हज़ार से डिवाइड करेंगे, क्योंकि मीटर को किसमें चेंज करना है अब, किलोमीटर में। वैसे तो सेंटीमीटर को किलोमीटर में करना है, लेकिन मीटर में पहले कर चुके हैं तो मीटर को ही किलोमीटर में बदल देंगे। तो पाँच सेंटीमीटर बराबर जीरो पॉइंट जीरो पाँच मीटर। अब इसको किलोमीटर में चेंज करेंगे तो हज़ार से क्या करना पड़ेगा, भाग देना पड़ेगा। तो ये बन जाएगा किलोमीटर। हज़ार से भाग देंगे तो यहाँ पर तीन जीरो है नीचे, तो दशमलव तीन स्थान बाईं तरफ खिसक जाएगा। ये तो था ही, इसके तीन स्थान का मतलब यहाँ जीरो जीरो है, जीरो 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 यहाँ पर आ जाएगा, point zero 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 पाँच किलोमीटर ऐसे लिख सकते हैं। इससे पहले जीरो लगाएं तो आप लगा सकते हैं। तो ये प्रोसेस है इसको चेंज करने का। ऐसे ही यदि 35 मिलीमीटर को आप चेंज करेंगे तो पहले मैं यहाँ से क्लियर कर देता हूँ एरिया, दोबारा लिख लेंगे वो, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, एक मिनट लगेगी। एक किलोमीटर बराबर हज़ार मीटर, इसी पे टिका है सारा क्वेश्चन। एक मीटर बराबर सौ सेंटीमीटर और एक सेंटीमीटर बराबर दस मिलीमीटर। पैंतीस मिलीमीटर को किसमें चेंज करना है, सेंटीमीटर को। ये मिलीमीटर, ये सेंटीमीटर। मिलीमीटर को सेंटीमीटर में चेंज करेंगे तो किससे भाग देना पड़ेगा, दस से। तो पैंतीस मिलीमीटर इसको चेंज करेंगे सेंटीमीटर में तो किससे डिवाइड करेंगे, दस से। तो ये क्या बन जाएगा, सेंटीमीटर। दस से डिवाइड करेंगे तो राइट साइड से एक अंक छोड़ करके आ जाएगा पॉइंट, तो आ जाएगा तीन पॉइंट पाँच सेंटीमीटर। फिर किसमें बदलना है, मीटर में। मिलीमीटर को मीटर में बदलना है, तो पहले हमने सेंटीमीटर में चेंज कर ही दिया, अब सेंटीमीटर को मीटर में चेंज करेंगे तो क्या करना पड़ेगा, सौ से भाग देना पड़ेगा। तो 35 मिलीमीटर को हमने चेंज किया सेंटीमीटर में तो 3.5 सेंटीमीटर आया। अब इसको यदि हम मीटर में चेंज करेंगे तो एक सेंटीमीटर में सौ, एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होते हैं, तो यहाँ सौ से डिवाइड करना पड़ेगा, भाग देना पड़ेगा, तो ये बदल जाएगा मीटर में। सौ से भाग देंगे तो दशमलव दो स्थान बाईं तरफ खिसक जाएगा। यहाँ दशमलव था तो एक स्थान, दो स्थान यहाँ आ जाएगा, यहाँ लगाया जीरो, अब ये इतना मीटर बन गया। अब फिर इसको किसमें बदलना है, किलोमीटर में। तो मीटर तक तो हम बदल ही चुके, क्वेश्चन तो मिलीमीटर का है, लेकिन मीटर तक हम बदल चुके, अब इसको किलोमीटर में बदल देंगे। तो जीरो पॉइंट तीन पाँच, ये पहले लिख देता हूँ पहले मैं, पैंतीस मिलीमीटर को हमने चेंज किया मीटर में तो जीरो पॉइंट जीरो तीन पाँच मीटर आ गया। अब इस मीटर को हम किस में चेंज कर देंगे, किलोमीटर में। किलोमीटर और मीटर, एक किलोमीटर में हज़ार मीटर होते हैं, तो मीटर को किलोमीटर में चेंज करने के लिए हज़ार का भाग देना पड़ेगा। तो जीरो पॉइंट जीरो तीन पाँच में जब हम एक हज़ार का भाग देंगे तो ये बदल जाएगा किलोमीटर में। हज़ार का भाग देंगे, दशमलव तीन स्थान बाईं तरफ खिसकेगा। ये दशमलव के आगे की थी, अब दशमलव इससे तीन स्थान का मतलब एक दो तीन, यहाँ आ जाएगा पॉइंट। इससे पहले आप जीरो लिखना चाहें लिख सकते हैं, लिख ही दिया करो, बाकी लिखते हैं। इतने किलोमीटर ये हो जाएगा point zero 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 तीन पाँच किलोमीटर। दशमलव के बाद की संख्याओं को हमेशा अलग अलग पढ़ते हैं, जैसे एक पॉइंट सैंतालीस नहीं बोलोगे इसको आप कभी भी, एक पॉइंट चार सात बोलेंगे। दशमलव के बाद के अंकों को अलग अलग बोलना होता है। तो ये था क्वेश्चन नंबर तीन। थोड़ा सा लेंथी है तो आपको प्रोसेस थोड़ा सा अगर माइंड में है एक किलोमीटर मीटर सेंटीमीटर कैसे होते हैं तो आप कर सकते हैं।